My channel academy, this is Himanshu. जी हाँ, AIIMS Pharmacist एग्जामिनेशन को लेकर एक दो बड़ी अपडेट के बारे में बात करेंगे। पहली अपडेट स्क्रीन पे आप देख पा रहे हैं। जी हाँ, AIIMS Bhubaneswar 27 फार्मासिस्ट की पोस्ट का लास्ट नोटिफिकेशन यानी कि लास्ट डेट जो है वो 21 अगस्त 2023 रहने वाली है। आप सभी यहाँ पे देख पा रहे हैं 21 अगस्त 2023, ठीक है जी। और यहाँ पे इसकी लास्ट डेट जो है वो एक्सटेंड हो चुकी थी, 21 अगस्त हो चुकी है। और जहां पे बी फार्मा डी फार्मा दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल है। पहले काफी प्रॉब्लम आ रही थी, बी फार्म का ऑप्शन नहीं बता रहा था, फिर ये प्रॉब्लम भी सॉल्व हो चुकी थी। तो ये एम्स की तरफ से भुवनेश्वर, मतलब चार एम्स जो है उनके नोटिफिकेशन कंप्लीट हो चुके हैं। इवन दो एम्स पटना का तो एग्जाम भी है, तो लास्ट अवसर है, अभी भी कोई स्टूडेंट इंटरेस्टेड है तो अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि अभी जो है लास्ट एम्स जोधपुर के नोटिफिकेशन बाकी है, बाकी ऑलमोस्ट सभी कंप्लीट हो चुके हैं। नेक्स्ट एम्स पटना की तरफ से देखिए, जैसे ही एडमिट कार्ड आया था मैंने आपको बता दिया था, इसके लिंक जो है आप ऑफिशियल वेबसाइट पे भी अभी देख पा रहे हैं। हॉल टिकट करके यहां से आपको क्लिक करना है, इजी वे में एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। अभी भी कोई स्टूडेंट का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं आ रहा है तो आप अपने मित्र से किसी से पूछिए, बहुत ही इजी प्रोसेस है, आप इजीली अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और 19 तारीख को अच्छे से एग्जाम दें प्रॉपर वे में, क्योंकि यहाँ पे देखिए एम्स पटना की सबसे बड़ी बात यह क्या है कि 100% जो है वो फार्मेसी आने वाला है, जैसा कि हमें सिलेबस में नजर आ रहा था। ठीक है जी, अब क्या कुछ रहने वाला है वो आप प्रॉपर वे में क्वेश्चन आंसर देखें और 19 तारीख के बाद हम रिव्यू करेंगे किस हिसाब से पेपर था, क्या पेपर का पैटर्न और क्या कुछ रहने वाला है। चलिए, और मैं आपको बताना चाहूंगा, देखिए एम्स जोधपुर का भी नोटिफिकेशन आना बाकी है और रिसेंटली जो एयरफोर्स में वैकेंसी आ रखी है फार्मा के लिए, यहाँ पे काफी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं सर यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है। तो भैया ये जो भर्ती है एयरफोर्स की मेडिकल असिस्टेंट की, यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन नहीं है, ये ऑफलाइन रैली है। जी हाँ, मैं पहले भी बता चुका हूं आपको, ये ऑफलाइन रैली है। यहाँ पे अप्लाई जो है वो आपको जाके करना पड़ेगा, रैली में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग कंप्लीट हमने बात कर ली है। ये सारे वीडियो आपको इस वीडियो के एंड स्क्रीन में इधर उधर मिलेंगे, आप लोग इसको चेक कर सकते हैं। और एक लास्ट अपडेट 21 डेट जो है वो नजदीक थी, तो यहाँ पे एम्स को लेकर मैंने अपडेट दे दी है। देखिए काफी सारे एम्स नागपुर में, एम्स रायबरेली में भी वैकेंसी आई है, पर फार्मासिस्ट की वैकेंसी वहां पे नहीं आई है। तो आप समझ सकते हैं, देखिए कम अवसर मिलते हैं, तैयारी अच्छी है तो फॉर्म को अप्लाई करना चाहिए। चलिए, तो कैसा लगा आपको इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। और भी काफी सारी वैकेंसी आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट पे, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दी गई है। कैसा, कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड।